नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BISN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
सोने में सत्तर रुपए की गिरावट, चांदी भी चार सौ लुढ़की और मुंबई महानगर क्षेत्र में घरों के दाम घटे, दाम घटकर तीन प्रतिशत पर।
लॉजिस्टिक क्षेत्र की प्रमुख कंपनी डेल्हीवरी ने हैवेल्स इंडिया को एकीकृत भंडारण और परिवहन समाधान मुहैया कराने के लिए करार किया है।
डिलीवरी कंपनी ने बुधवार को कहा कि उसे हैवेल्स इंडिया से पश्चिमी क्षेत्र में एकीकृत आपूर्ति श्रृंखला समाधान का अनुबंध मिला है। डिलीवरी कंपनी के कार्यकारी निदेशक और मुख्य कारोबार अधिकारी संदीप बरासिया ने कहा कि हम हैवेल्स की आपूर्ति श्रृंखला में बड़े पैमाने पर बदलाव के लिए भरोसेमंद भागीदार बनकर काफी खुश हैं।
वाहन डीलर संघों के महासंघ फाड़ा के एक प्रतिनिधि मंडल ने शुरुआती स्तर के दोपहिया पर माल एवं सेवा कर यानी जीएसटी दर को 28 से घटाकर 18% करने की मांग की है।
फाड़ा के प्रतिनिधि मंडल ने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को इस बारे में पत्र सौंपा। संगठन ने मांग की है कि शुरुआती स्तर के 100 से 125 सीसी के दो पहिया पर जीएसटी दर में कटौती की जाए। फाड़ा के अध्यक्ष मनीष राज सिंघानिया ने कहा कि कुल बिक्री में दोपहिया का हिस्सा 75% रहता है, इसमें भी 70% शुरुआती स्तर की श्रेणी से आता है।
अंतरबैंक विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में बुधवार को अमेरिकी डॉलर के मुकाबले रुपया छह पैसे की बढ़त के साथ बयासी दशमलव पचासी प्रति डॉलर पर बंद हुआ है।
अन्य विदेशी मुद्राओं की तुलना में डॉलर में कमजोरी से रुपया बढ़त में रहा। विदेशी मुद्रा कारोबारियों ने कहा कि विदेशी कोषों की बिकवाली और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों से रुपए का लाभ सिमट गया है। अंतरबैंक विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में रुपया बयासी दशमलव तिरासी पर खुला। दिन में कारोबार के दौरान यह बयासी दशमलव अस्सी से बयासी दशमलव छियासी के दायरे में घूमने के बाद अंत में अपने पिछले बंद भाव से छह पैसे मजबूत होकर बयासी दशमलव पचासी प्रति डॉलर पर बंद हुआ।
वैश्विक बाजारों में बहुमूल्य धातुओं की कीमतों में गिरावट के बीच राष्ट्रीय राजधानी के सराफा बाजार में बुधवार को सोना सत्तर रुपए के नुकसान के साथ साठ हजार पचास रुपए प्रति दस ग्राम पर बंद हुआ है।
इससे पिछले कारोबारी सत्र में सोना साठ हजार एक सौ बीस रूपए प्रति दस ग्राम पर था। चांदी की कीमत भी चार सौ रूपए लुढ़क कर तिहत्तर हजार छह सौ रूपए प्रति किलोग्राम रह गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना गिरावट के साथ एक हजार नौ सौ उनतीस डॉलर प्रति औंस तथा चांदी तेजी के साथ तेईस दशमलव चौरासी डॉलर प्रति औंस रही। वायदा कारोबार में एमसीएक्स में दोपहर के कारोबार में सोने के अक्टूबर अनुबंध की कीमत बारह रुपए की गिरावट के साथ उनसठ हजार दो सौ छत्तीस।
रुपए प्रति 10 ग्राम रह गया। एमसीएक्स में चांदी वायदा के सितंबर अनुबंध की कीमत भी एक सौ पाँच रुपए टूटकर सत्तर हजार एक सौ ग्यारह रुपए प्रति किलोग्राम रह गई।
चालू कैलेंडर साल की दूसरी अप्रैल जून तिमाही में दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में घरों की कीमतों में सालाना आधार पर औसतन 14 प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जबकि मुंबई महानगर क्षेत्र एमएमआर में दाम तीन प्रतिशत घटे हैं।
क्रेडाई कोलियर्स इंडिया और लियासिस फोरास की एक संयुक्त रिपोर्ट के अनुसार मजबूत मांग के कारण दूसरी तिमाही में आठ प्रमुख शहरों में घरों की कीमतों में सालाना आधार पर सात प्रतिशत की वृद्धि हुई है। रिपोर्ट के अनुसार कोलकाता में घरों के दाम सालाना आधार पर सबसे अधिक पंद्रह प्रतिशत बढ़े। इसके बाद दिल्ली एनसीआर में चौदह प्रतिशत और हैदराबाद में कीमतों में तेरह प्रतिशत की वृद्धि हुई। आठ शहरों में से केवल एमएमआर में अप्रैल जून तिमाही में कीमतों में तीन प्रतिशत की गिरावट आई है। Bureau report, BCN news.
Business समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए BCN News. नमस्कार।